नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल Global Vyapar में, जहां पे हम डिस्कस करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में और कस्टम ऑक्शन के बारे में। आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक ऑक्शन का वीडियो लेकर आया हूँ। यह एक आने वाला ऑक्शन है इस महीने की 26 तारीख को, यानी 26/10/2011 को यह ऑक्शन icd tkd Tughlakabad, जो कि दिल्ली में है, वहाँ पे होने वाला है। इसकी जो टाइमिंग रहने वाली है इंस्पेक्शन की वो है आपकी सुबह 11 बजे से लेकर दोपहर के 3 बजे तक की। इसकी जो ऑनलाइन बिडिंग की डेट है वो है 27/10/2021, सुबह 11 बजे से दोपहर के 3 बजे तक की इसकी ऑनलाइन बिडिंग की भी डेट है। तो आज डिस्कस करेंगे कि इस ऑक्शन में आप लोगों को क्या क्या मिलने वाला है और ये ऑक्शन क्यों स्पेशल है, मैं आप लोगों को सबसे पहले बता दूं। देखिए, ये जो ऑक्शन है इसमें जो कंटेनर है ये बिल्कुल ही नए कंटेनर हैं, यानी कि इससे पहले आपने जो ऑक्शंस देखे होंगे उनमें ज़्यादातर जो कंटेनर थे वो 10 10 15 15 20 20 साल पुराने कंटेनर भी आए हुए थे। 1992 1993 के कंटेनर्स भी थे। आज की डेट में जो कंटेनर आए हुए हैं मोस्टली जो कंटेनर्स हैं वो 2020 के कंटेनर हैं। तो क्या क्या है कंटेनर में, क्या क्या आइटम है, कितनी क्वांटिटी है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे मैं इस तरह के import export custom clearance custom auction से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए सीधा मैं आप लोगों को अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर लेके चलता हूँ और सारी डिटेल डिटेल में बताता हूँ आप लोगों को। चलिए तो दोस्तों, मैं आप लोगों को ला चुका हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और सीधा मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इसका जो ऑक्शन नंबर है। ऑक्शन नंबर है आपका one one nine one one three और ऑक्शन की जो डेट है, देखिए जो इंस्पेक्शन की डेट है आपको दिख रही है 26/10/2021 की इसकी इंस्पेक्शन की डेट है। जो इसकी ऑनलाइन बिडिंग वाली डेट है वह है 27/10/2021 सुबह 11 बजे से लेकर दोपहर के 3 बजे तक की इसकी बिडिंग की डेट है। कहाँ पे हो रहा है ये? ये हो रहा है आपका, अब कौन करा रहा है सबसे पहले तो ये बता दूँ, कंटेनर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया यानी कॉनकोर करा रहा है इस ऑक्शन को, northern region inland container depot Tughlakabad, जो कि न्यू दिल्ली में है। ओखला के पीछे ये कंटेनर डिपो है, container depot Tughlakabad, icd tkd भी कहते हैं इसको। तो सबसे पहले पहले लॉट की तरफ ध्यान देते हैं। पहले लॉट में क्या है आपका, white paper roll quoted as per description, arrival date है आपका 22/10/2020। देखिए वाइट पेपर रोल है इसके अंदर, अराइवल डेट इसकी 22/10/2020 यानी पिछले साल का ही कंटेनर है, बहुत ही नया, यानी इसके अंदर का जो माल होने वाला है वो काफ़ी अच्छी कंडीशन में है। तो जो भी लोग पेपर का काम करते हैं, पेपर मैं खुद जानता हूँ पर्सनली, जो लोग कुछ लोग जो पेपर का काम करते हैं तो उनके बहुत काम की चीज़ होने वाली है, ये बहुत ही अच्छी कंडीशन में रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, आगे वाला कंटेनर देखते हैं। आगे वाले कंटेनर में आपके पीवीसी पाइप, ये भी बहुत काम की चीज़ है। इसका अराइवल डेट देखिए, इसका अराइवल डेट है आपका 3/5/2012। तो ये थोड़ा सा पुराना है, वेट है आपका 430 किलो, यानी लूज़ में रहने वाला है ये, ज़्यादा आइटम नहीं है और आ, मतलब ऐसे फैला हुआ होगा कंटेनर के अंदर। आ, अगले कंटेनर की तरफ बढ़ते हैं। अगला कंटेनर में आपका आइटम है रिक्लेम्ड रबड़, इसका अराइवल डेट है आपका 13/1/2020। देखिए ये भी 2020 का कंटेनर, इसका वेट है आपका 21 टन, पैकेज लूज़, यानी ये भी लूज़ ऐसे ही पड़ा है, पैकेट वगैरह नहीं। लूज़ का मतलब ये है कि कंटेनर के अंदर है बट ऐसी पैकिंग वगैरह नहीं हो रखी है इसकी। तो आगे वाले कंटेनर में है आपका रिक्लेम्ड रबर, इसकी अराइवल डेट है आपकी पंद्रह दस दो हज़ार बीस, वेट रहने वाला है इसका उन्नीस टन, उन्नीस टन छः सौ अस्सी किलो। ये भी लूज आइटम लूज में है। आगे बढ़ते हैं, आगे है आपका waste plastic bags, loosely packed plastic bags है इसके अंदर। अराइवल डेट है इसकी 2006, वेट रहने वाला है इसका 17 टन। और इसमें रिमार्क्स में इन्होंने दिया हुआ है, रबड़ में भी दिया हुआ है रिमार्क्स में कि आपको licence from pollution control board यानी पीसीबी का आपको लाइसेंस चाहिए। ये वाले आइटम को आपको अगर बोली लगानी है रबड़ और ये जो प्लास्टिक है इसकी बोली लगाने के लिए, अगर आप बोली की आप बोली लगाने के बाद आपके नाम पे अलॉट हो जाता है तो आपको एक सर्टेन पीरियड आप टाइम दिया जाएगा जिसके अंदर आपको ये लाइसेंस इसका लेना पड़ेगा पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से, या आपके पास ऑलरेडी है तो आप इसको ऑलरेडी इसकी बिडिंग कर सकते हैं और आप बाद में अगर आपको अलॉट हो जाता है तो आप कंटेनर लेके जा सकते हैं। अगला कंटेनर अगला कंटेनर क्या है, stock lot of white kraft paper, ये भी पेपर है। अराइवल डेट है आपका उनतीस तीन दो हज़ार बीस, पच्चीस टन का कंटेनर है, अट्ठाईस रोल रहने वाले हैं इसके अंदर। अगला कंटेनर है आपका B grade BOPP film, arrival date है 2020, बाईस टन का कंटेनर है। अगला अगला है आपका वाइट पेपर रोल और अराइवल डेट है इसका 2011, 2011 का कंटेनर है, वेट है इसका 22 टन। आगे बढ़ते हैं, अगला कंटेनर है आपका रिक्लेम रबर, फिर से इसके अंदर आपका अराइवल डेट है 2020 के कंटेनर है। तो मेरे ख्याल ये जो एनसीबी ये सीपीसीबी के जो वो है ना गाइडलाइंस, इसी के चक्कर में, इसी कंप्लाइंस के चक्कर में ये कंटेनर रुका होगा। जो बंदे जो बंदा लेके आया होगा इसको, उसके पास सीपीसीबी का लाइसेंस नहीं होगा, या तो उसको हो सकता है कि पता नहीं होगा, तो उसका कंटेनर गलती से उतार दिया होगा, फिर वो लाइसेंस प्रोड्यूस नहीं कर पाया, तो इसका कंटेनर जो है ऑक्शन में आ गया। अगला कंटेनर है आपका मेटालिक स्क्रैप, नहीं machine spare heavy metallic scrap है ये, हैवी मतलब मेटल का स्क्रैप है काफ़ी बड़ा बड़ा। तो कंटेनर का साइज़ है फोर्टी, अराइवल डेट है दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस का, तो पच्चीस टन का कंटेनर रहने वाला है। तो जो भी स्क्रैप वगैरह का काम करते हैं, जो कि जो कि ज़्यादातर ऑक्शन में पार्ट लेने वाले लोग स्क्रैप का ही काम करते हैं, तो should be sold to recycler only. उसके पास रिसाइकलर का लाइसेंस होना चाहिए, यानी वो प्रॉपर उसके पास रिसाइकलिंग की फैसिलिटी होनी चाहिए, उसके पास पूरा मतलब जो रिसाइकिल करने का जो फैसिलिटी होता है वो उनके पास होना चाहिए, तभी वो इस कंटेनर में बिडिंग लगाए। यानी बिडिंग लगाए, अगर आप बिडिंग लगाते हैं और बाद में फिर इसको आप नहीं ले पाते हैं तो आपका फिर लाइसेंस क्या कहते हैं आई डी पासवर्ड जो है वो छः महीने के लिए सस्पेंड भी हो सकता है। तो बिडिंग थोड़ी देख के करें। और अगर आप चाहते हैं कि आने वाले आने वाले ऑप्शंस में आप पार्ट ले और किस तरीके से पार्ट ले, तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं और जान सकते हैं कि किस तरीके से आप आने वाले ऑप्शन में पार्ट ले सकते हैं। एमएसटीसी में रजिस्ट्रेशन और जो सारा प्रोसेस है वो हमारी टीम आपको डिटेल में समझा देगी, क्या क्या इसका खर्चा आता है, क्या क्या चार्जेस हैं, क्या क्या हमारी तरफ से आपको गाइडेंस मिलेगी, सारी चीज़ें आपको नीचे वाले नंबर पे दिए गए कॉल करके पता करनी है। तो जल्दी से जाइए और पता करिए कि क्या आने वाले ऑप्शन में आप किस तरीके से पार्ट ले सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। तो आगे आने वाला जो कंटेनर है वो है आपका बी ग्रेड पॉप फिल्म, ये भी 2020 का कंटेनर है, तेईस टन का कंटेनर रहने वाला है। अगला कंडीशन अगला है आपका ई रिक्शा का सीकेडी कंडीशन में। देखिए ई रिक्शा के कितने सारे कंटेनर, इससे पहले भी इससे पहले वाली भी लाइव वीडियो मैंने आप लोगों को दिखाया था कि लाइन से कितने सारे ई रिक्शा के कंटेनर रखे हुए थे, तो उसमें से ज़्यादातर निकल गए, कुछ मेरे ख्याल घूम के वापस आ गए।
जिनका 40 फीट का कंटेनर रहने वाला है, 2013 का कंटेनर है, 11 टन का कंटेनर रहने वाला है ये। तो देखिए अगला कंटेनर जो है stock lot of paper assorted colours के, यानी कलर अलग अलग कलर के बहुत सारे स्टॉक लॉट आए हुए हैं पेपर के। अराइवल डेट है कंटेनर का दो हज़ार छब्बीस, सॉरी दो हज़ार सोलह, और वेट है इसका बीस टन, लूज लूज में रखा हुआ है माल। अगला कंटेनर है रिक्लेम लवर, फिर से उसके लिए भी आपको सी पी सी बी की वो चाहिए, लाइसेंस चाहिए। इसका अराइवल डेट है 2020, वेट है इसका पच्चीस टन तीन सौ नब्बे किलो। अगला कंटेनर है आपका प्रोक्ले प्रोक्लेम्ड रबड़, फिर से वही सेम चीज़ है, 2020 का कंटेनर है, 25 टन इसका वेट रहने वाला है, सीपीसीबी का लाइसेंस चाहिए इसको लेने के लिए आपको। अगला कंटेनर है रिक्लेम्ड रबड़, फिर से वही 2020 का कंटेनर, 25 टन 200 किलो का वेट है इसका। सीपीसीबी और एनजीटी का लाइसेंस, दोनों में से कोई भी एक लाइसेंस होगा तो आप इस कंटेनर की बोली लगा सकते हैं और लेके जा सकते हैं। अगला कंटेनर है आपका heavy melting scrap as per lot, ठीक है, ये भी वही है, 2019 का कंटेनर है, 10 टन इसका वेट है। रिमार्क्स must be sold as per the guidelines of CPCB, तो वही रिसाइकलर को मिलने वाला है। अगर आप रिसाइकलर हैं तो इस कंटेनर को उठा सकते हैं, इसमें काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट है। मेरे को पता है कि स्क्रैप के काम में बहुत सारा प्रॉफिट है। तो ई रिक्शा का ई रिक्शा का कंटेनर है, फिर से मैंने आपको दिखाया था इससे पहले भी। अराइवल डेट है इसका अट्ठारह ग्यारह दो हज़ार तेरह, वेट है इसका नौ टन। अगला कंटेनर है आपका कारपेट रनर, अराइवल डेट है इसका 2011, आठ टन का ये कंटेनर है। अगला कंटेनर है आपका metal scrap, loose as per description metal scrap है। इसके अंदर क्या क्या है देखिए, इसके अंदर सारी चीज़ें लिखी हुई है। तो अगला कंटेनर है ई रिक्शा का सीकेडी कंडीशन में है, अराइवल डेट है इसका उन्नीस ग्यारह दो हज़ार तेरह का कंटेनर है, पंद्रह टन का इसका वेट रहने वाला है। ई रिक्शा सीकेडी कंडीशन में, ठीक है, फिर से अराइवल डेट है चौदह दो हज़ार चौदह, दस टन इसका वेट रहने वाला है। अगला है वाइन, देखिए वाइन का कंटेनर फिर से आ गया। इससे पहले तीन कंटेनर वाइन के थे, वो क्या नाम था उस ब्रांड का, जो भी था, वो कितनी बार घूम घूम के आया था। तो इस बार सिर्फ एक कंटेनर है वाइन का, और इसका जो ब्रांड है ये है पर्ल पर्ली बे, पर्ली बे करके कोई ब्रांड है, उसका वाइन का कंटेनर आया हुआ है। वेट देखते हैं इसका कितना है, बारह टन, यानी पूरा का पूरा कंटेनर भरा हुआ है। तेरह सौ इक्यासी पैकेजेस हैं इसके अंदर अप्रॉक्स। तो जो वाइन वगैरह का काम करते हैं, जिसने पिछली बार जो कंटेनर वाइन का उठाया होगा वही पक्की बात है इसको भी उठाने वाला है। तो टोटल ट्वेंटी तेईस कंटेनर आए हुए हैं, जिसका इंस्पेक्शन डेट छब्बीस तारीख को है दोस्तों। और अगर आप लोग ऑक्शन के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं कि आप किस तरीके से आने वाले ऑक्शन में पार्ट ले सकते हैं, तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करिए और पता करिए कि किस तरीके से हम आपका हेल्प कर सकते हैं आने वाले ऑक्शन में पार्ट लेने में। तो ये टोटल तेईस कंटेनर थे जिसका ऑक्शन आने वाले छब्बीस तारीख को होने वाला है। तो अगर आप लोगों के पास ऑलरेडी एम एस टी सी का रजिस्ट्रेशन और I D password है तो आप इस कंटेनर्स को जाके देख सकते हैं। स्क्रैप का कंटेनर तो मेरे को लगता है कि काफ़ी सारे लोग आने वाले हैं, क्योंकि ऑक्शन में जो पार्ट लेते हैं वो ज़्यादातर स्क्रैप वाले लोग ही, मेजोरिटी स्क्रैप का ही माल आता है, तो बहुत सारे स्क्रैप वाले लोग तो आने ही वाले हैं। और अगर आप लोग भी आना चाहते हैं फ्यूचर के ऑप्शन में तो आप लोग, आपको लोगों को पता ही है कि क्या करना है। तो ये वीडियो यहीं तक था दोस्तों। अगर वीडियो आप अब तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी ऐसे ही ऑप्शन में या लाइव ऑप्शन में या कोई या कोई other import export related videos के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, नमस्ते। मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्ते।